Hello students, myself Vishvajeet Chhatwani. I am a chartered accountant and assistant professor in government college. Schools में कॉमर्स लेक्चरर होने के लिए जो कंपटीशन एग्ज़ाम रहते हैं उनकी हम तैयारी कर रहे हैं। इस सीरीज़ में हमने 100 वीडियो तैयार किए हैं और उनमें से ये चौथा वीडियो है। आप इन पेपर्स को कीजिए, आपको अपनी तैयारी का लेवल पता लगेगा। आज का जो अपना टॉपिक है वो है Death of Partner. तो पहला क्वेश्चन कहता है B C D are partners sharing profits in the ratio of seven is to five is to four. D died on thirtieth June two thousand twenty one and profits for the year twenty twenty one were twelve thousand rupee. How much share in profits for the period first April twenty one to thirtieth June twenty one will be credited to D's account. Sir अब आप देखो कि बेसिकली तीन पार्टनर हैं, उनके नाम है बी, सी और डी। उनका आपस में जो रेशियो है वो है seven ratio five ratio four. अब हम बात किसकी कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं डी की, क्योंकि डी की इस क्वेश्चन में डेथ हो गई है। उसका डी का रेशियो क्या था? Four upon sixteen. In simple terms one by four. अब जो डी के घर वाले होंगे वो कहेंगे हमें प्रॉफिट चाहिए। प्रॉफिट कब से चाहिए? वो ये चाहेंगे कि सिंस डी की जो डेथ है, डी की जो डेथ है वो तीस जून को हुई है और ईयर जो है वो अप्रैल से स्टार्ट हो गया, तो हमें अप्रैल, मई और जून का हिसाब चाहिए, यानी इन तीन महीने का हिसाब चाहिए। अब आप देखो तीस जून दो हज़ार इक्कीस को इसकी डेथ हुई है, एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को ईयर शुरू हुआ है। इससे पहले वाला जो ईयर था वो इकतीस मार्च इक्कीस को ख़त्म हुआ होगा, डेफिनेटली वो यहाँ पे एंड हुआ होगा। तो ट्वेंटी ट्वेंटी वन सेशन जो पिछला सेशन था उसमें आपका जो प्रॉफिट है वो प्रॉफिट था बारह हज़ार। तो ये बारह हज़ार आपने लास्ट ईयर में कमाया था। अब हम ये मान लेते हैं कि उतने ही प्रॉफिट उसी रेट से हुए होंगे। हम मान लेते हैं कि हमारे जो प्रॉफिट हैं वो सेम स्पीड से हुए होंगे। तो इस आधार पे हम कह सकते हैं कि बारह हज़ार अगर पूरे साल में होता है तो तीन महीने का प्रॉफिट, तीन महीने का प्रॉफिट तीन हज़ार रुपये होगा। और तीन हज़ार रुपये अगर हिस्सा होगा, प्रॉफिट होगा, तो उसमें से जो डी का हिस्सा होगा, शेयर होगा, वो सात सौ पचास रुपये होगा। तो इस क्वेश्चन में सेवन फिफ्टी आंसर आएगा, सात सौ पचास रुपये। बेसिकली क्या है, जो डिकीज पार्टनर होता है, जो मरने वाला पार्टनर होता है, उसका हिसाब किया जाता है और जनरली वो हिसाब लास्ट ईयर्स के बेसिस पे किया जाता है। लास्ट ईयर का प्रॉफिट समझो, फिर करंट ईयर में कितना प्रॉफिट हुआ हो उसे गैस करो, अंदाज़ा लगाओ और फिर उसमें से मरने वाले का शेयर निकाल दो, तो सात सौ पचास इसका आंसर रहने वाला है। चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन है, The balance of joint life policy account as shown in the balance sheet represents surrender value of a policy, annual premium of joint life policy, total premium paid by the firm, amount receivable on the majority of the policy. एक अच्छा और बेसिक क्वेश्चन है। देखिए सपोज कीजिए कि ए, बी और सी ये तीन पार्टनर हैं और इनका आपस में रेशो है वन वन वन, ठीक है, ये इनका इक्वल रेशो है। इन लोगों ने मिलके एक पाँच लाख रुपए की पॉलिसी ली, तो इसे तो अपन कहेंगे पॉलिसी वैल्यू, ओके। इनको हर साल हर साल चालीस हज़ार रुपये देना होता है, तो ये हो गया आपका इंश्योरेंस प्रीमियम पर एनम। अब तक ये तीन साल का प्रीमियम जमा करा चुके, तो ये हो गया उन्होंने जो टोटल प्रीमियम जमा कराया वो। और सपोज करो तीन साल के बाद इन्होंने इंश्योरेंस कंपनी से पूछा कि हम अगर पॉलिसी सरेंडर करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, तो इंश्योरेंस कंपनी ने कहा कि अगर आप अभी पॉलिसी सरेंडर करोगे you will get only fifty thousand rupee. तो ये है आपका surrender value. Now the question is कि हम जो बैलेंस शीट देखते हैं, क्योंकि बीइंग एन अकाउंटिंग स्टूडेंट हमें पता होना चाहिए कि बैलेंस शीट के अंदर अपन जो जॉइंट लाइफ पॉलिसी देख रहे हैं वो किस मूल्य पर दिखाई देगी। क्या वो पाँच लाख पे दिखाई देगी जो हमारी पॉलिसी है? नहीं। क्या हमने जो प्रीमियम दिया है एक लाख बीस हज़ार उस पर दिखाई देगी? नहीं। क्या हमारा जो एनुअल प्रीमियम है फोर्टी थाउजेंड उस पर दिखाई देगी? नहीं। असेट हम उतनी वैल्यू पे दिखाते हैं जितने रुपए हमें मिल सकते हैं, यानी हम बैलेंस शीट में हमेशा और हमेशा सरेंडर वैल्यू दिखाते हैं, बैलेंस शीट में हम हमेशा समर्पण मूल्य दिखाते हैं। इसका आंसर ए लगने वाला है, surrender value of the. Third question है, the amount due to the deceased partner is paid to his. मरने वाले साझेदार की जो देय राशि है वो किसको दी जाएगी? आप सपोज कीजिए कि एक क्वेश्चन के अंदर डी करके पर्सन है, उसकी डेथ हो गई। अब उसकी कैपिटल भी होगी, उसका जो रिजर्व का शेयर होगा वो भी होगा, उसके अलावा उसका जो गुडविल का वैल्यूएशन होगा उसमें शेयर होगा, जो रिवैल्यूएशन होगा उसका शेयर होगा। बात यह है कि ये सब जो पैसा बनता है ये पैसा किसको मिलेगा अगर डी की डेथ हो गई तो? तो आप कहेंगे सर डी के घर वालों को मिलेगा। नहीं सर, उसके लिए एक फिक्स टर्म है और वो टर्म है एग्जीक्यूटर्स। जो एग्जीक्यूटर्स वो नॉमिनेट करके गया है, तो या तो नॉमिनी वर्ड हो, नामिंग नामांकिती, या एग्जीक्यूटर्स यानी निष्पादक या उत्तराधिकारी वर्ड हो, यानी डी के जाने के बाद जो उसके असेट्स और लाइबिलिटीज को डिस्पोज करेगा वो को हम पैसे देंगे। तो इसका आंसर सर एग्जीक्यूटर टर्म आपको याद करना है, उत्तराधिकारी टर्म, ठीक है सर। नेक्स्ट क्वेश्चन है।
A B and C are partners sharing profit and losses in the ratio of two to two to one. C dies on thirty first March two thousand twenty one. The profits of the financial year ending thirty first March twenty one is sixty four thousand. अच्छा ठीक है। The share of the deceased partner in the profits will be. देखिए इन क्वेश्चनों में सबसे पहले ये क्वेश्चन कई बार आएगा क्योंकि मोस्ट रिपीटेटिवली आस्क्ड क्वेश्चन ही होते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में तीन पार्टनर हैं और हमारे क्वेश्चन में सी की डेथ हो गई है, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप सी पे फोकस कीजिए। सी पे फोकस करने का मतलब है इसके शेयर पे फोकस कीजिए, वन बाय फाइव है, ठीक है। दूसरी बात आपको ये देखनी होती है कि डेथ कब की है। जैसे इस क्वेश्चन में जो डेथ है वो इकतीस मार्च 2021 की है। आप ये भी समझिए डेथ कभी भी हो सकती है, हो सकता है रनिंग ईयर के बीच में हुई हो या हो सकता है ईयर एंड पे हुई हो। जैसे इस क्वेश्चन में इसकी जो डेथ हुई है वो वर्ष के अंत में हुई है, तो यहीं पे इसकी डेथ है और यहीं पे इनका ईयर एंड हो रहा है। तो इस साल में इन्होंने चौंसठ हज़ार रुपये कमाया। तो हमारे लिए चीज़ें आसान हो गई समझना बताना कि सिक्सटी फोर थाउजेंड कमाया गया है, तो जो मरने वाला है वो अपना हिस्सा लेगा और वो हिस्सा होगा वन बाय फाइव। तो ये अमाउंट आएगा करीबन करीबन बारह हज़ार आठ सौ, ट्वेल्व थाउजेंड एट हंड्रेड। तो इसका आंसर बी रहने वाला है, ट्वेल्व थाउजेंड एट हंड्रेड। पांचवा क्वेश्चन कहता है A B C are partner sharing profits in the ratio of one one two. C died on thirtieth June two thousand twenty one and profits for the accounting year ended on thirty first December twenty twenty were twenty four thousand. How much share in profits will be credited to C's account. देखिए ऐसे क्वेश्चनों में जो बार बार रिपीट हो रहे हैं उनमें आप समझिए कि सबसे पहले आपको देखना है डेथ किसकी है। जैसे सी की डेथ है, सी का रेशियो क्या है, टू बाय फोर है। टू बाय फोर का मतलब होता है वन बाय टू। तो पहले तो सबसे पहले मरने वाले का शेयर पता कर लो। दूसरा क्या करो, उसकी डेथ एग्जैक्टली कब हुई वो पता करो। जैसे इस क्वेश्चन में साहब की जो डेथ हुई है वो हुई है तीस जून दो हज़ार इक्कीस को। अब आप तीसरा इंपॉर्टेंट ये पता करो कि आपका ईयर स्टार्ट कहाँ से होता है। जैसे इन्होंने दिसंबर ट्वेंटी तक के प्रॉफिट दे रखे हैं, दिसंबर ट्वेंटी पे अपना अकाउंट क्लोज करते हैं, इसका मतलब जनवरी से अकाउंट स्टार्ट करते हैं। तो इनका जो अकाउंटिंग ईयर है वो जनवरी से स्टार्ट है। तो आपको जनवरी इक्कीस से लेके जून इक्कीस तक का हिसाब करना है, छः महीने का हिसाब करना है। देखिए सर जो हिसाब होता है वो दो तरीके से होता है, या तो वो होता है टाइम बेसिस, या तो हिसाब होता है टाइम बेसिस, या हिसाब होता है सेल बेसिस। अभी तक जितने भी क्वेश्चन अपन ने देखे उसमें अपन ने जो हिसाब किया वो टाइम बेसिस किया। टाइम बेसिस क्या कहता है कि बारह महीने का, जैसे पिछले बारह महीने का प्रॉफिट क्या है, तो आपका पिछले बारह महीने का जो प्रॉफिट है वो चौबीस हज़ार रुपया है। अगर ऐसा है कि बारह महीने में आपका प्रॉफिट चौबीस हज़ार है तो इसका मतलब ये भी है कि एक महीने में आपका प्रॉफिट दो हज़ार है और ये भी कि छः महीने में छः महीने में आपका प्रॉफिट बारह हज़ार है, तो बारह हज़ार रुपया हो गया छः महीने का प्रॉफिट, और उसमें से जो मरने वाले का शेयर है वो है वन बाय टू, यानी उसका शेयर हो गया सिक्स थाउजेंड। ठीक है, ध्यान रखिएगा कुछ बातों का, ऐसा नहीं है कि पिछले साल चौबीस हज़ार का प्रॉफिट हुआ था तो आप उसे पूरा चौबीस पकड़ा दो, नहीं। पहले तो आपको एनुअल प्रॉफिट को इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग छः महीने में बदलना पड़ेगा। फिर ऐसा भी नहीं है कि आप उसे बारह हज़ार दे दो, बारह हज़ार छः महीने में कमाया है लेकिन ये सबका है, हमें निकालना है मरने वाले का हिस्सा, तो मरने वाले का हिस्सा सर छः हज़ार रुपये बनेगा, आंसर बी रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है joint life policy of the partner is an dash dash account, nominal account, personal account, representative personal और असेट। तो टाइट कॉल है, लेकिन इन्होंने अपने को डी ऑप्शन दे दिया है तो क्वेश्चन आसान हो गया है। जॉइंट लाइफ पॉलिसी जो होता है वो एक संपत्ति या असेट्स खाता होता है। देखिए जब आप इंश्योरेंस प्रीमियम चुकाते हैं तो आपके पास चॉइस होती है, जब पार्टनर अपना बीमा कराते हैं तो आपके पास चॉइस होती है कि आप उसे एक्सपेंस की तरह ट्रीट कर सकते हो और इंश्योरेंस प्रीमियम अकाउंट ओपन कर सकते हो और बाद में उसे प्रॉफिट एंड लॉस में ले जा सकते हो। ऑल्टरनेटिवली आप उसे असेट की तरह ट्रीट कर सकते हो। तो अगर आप असेट की तरह ट्रीट करते हो तो जो अकाउंट ओपन होता है वो है जॉइंट लाइफ पॉलिसी अकाउंट। तो इनका कहना बिल्कुल ठीक है कि पार्टनर्स की जो जॉइंट लाइफ पॉलिसी होती है वो एक तरह का असेट अकाउंट होता है, जो कि मैंने बताया कि बैलेंस शीट के अंदर सरेंडर वैल्यू पे दिखाई देता है। Seventh question, after the death of a partner amount payable is received by government, firm, executors of deceased partner, remaining partner. Repeat question है सर, एग्जीक्यूटर्स को पैसा मिलता है जैसे ही किसी की डेथ हो जाती है। अब जैसे जनरली ऐसा होता है कि कोई शादीशुदा व्यक्ति होता है तो उसकी जो नेचुरल नॉमिनी है वो उसकी पत्नी मानी जाती है, लेकिन हमें इस चक्कर में नहीं पड़ना, हमें तो याद रखना है कि जब भी किसी की डेथ होगी तो वो जिसके भी नाम अपनी विल करके जाएगा, अपनी वसीयत बना के जाएगा, या जो भी उसकी तरफ से दावा करेगा एग्जीक्यूटर, हम उसके एग्जीक्यूटर्स को पैसा देंगे। ठीक है सर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how is the premium paid on the joint life policy of partners treated? It is dash dash to the dash dash, it is credited to the partners current account. आपको देखिए ये फिल इन द ब्लैंक्स इसमें ऑप्शंस को लगा लगा के भरना चाहिए। It is credited to the partners current account, it is credited to profit and loss account. Well B तो सरासरी गलत है <laughs> क्योंकि इनकम तो है नहीं। It is debited to partners capital account and it is debited to profit and loss account. तो बात यह है कि अगर पार्टनर्स ने जॉइंट लाइफ पॉलिसी ले रखी है, और ऑब्वियस ही बात है आप पॉलिसी लोगे तो प्रीमियम चुकाओगे, तो अगर आप प्रीमियम चुकाओगे तो वो क्या होगा? तो देखिए सबसे जो मोस्ट, अ, कहें फ्रीक्वेंट प्रैक्टिस चलती है वो उससे ये होता है कि हम उसे एक्सपेंस मान लेते हैं और एक्सपेंस मान के उसे पी एंड एल में हम डेबिट करते हैं। इसको हम पार्टनर्स के पर्सनल एक्सपेंस की तरह ट्रीट नहीं करते। अगर आप इसे पार्टनर्स का पर्सनल एक्सपेंस मानते तो फिर आप इसे ड्राइंग मानते और फिर आप इसे पार्टनर्स कैपिटल में डीआर करते। जनरली क्या होता है, जॉइंट लाइफ पॉलिसी फर्म के लिए ली जाती है। कि सर फर्म के लिए कैसे? देखिए फर्म ये जानती है कि कभी ना कभी किसी की डेथ होगी, ये या कोई ना कोई पार्टनर अलग होना चाहेगा तो हमें उसका पैसा देना पड़ेगा, और पैसा देना पड़ेगा तो एक साथ पैसा कहाँ से लाएंगे, तो इसलिए वो एक पॉलिसी ले लेते हैं। तो यानी पॉलिसी लेने के पीछे जो पर्पज़ है वो है कि फर्म स्मूथली चले। तो ये जो है ये फर्म के एक्सपेंस की तरह ट्रीट करते हैं, या कुछ लोग इसे फर्म के असेट की तरह ट्रीट करते हैं, पर मेजरली इसे फर्म के एक्सपेंस की तरह ट्रीट किया जाता है। तो ये जो आइटम है ये पी एंड एल में डी आर होगी। तो इनका जो क्वेश्चन था कि जो पार्टनर्स के जीवन पे पॉलिसी होती है उसका जो प्रीमियम होता है उसका क्या होगा, तो सर ये प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर डी आर होता है। बाकी ऑप्शन कम अच्छे हैं। ठीक है sir, next question. A B C are partner sharing profit and losses in the five ratio three is to two. The firm's balance sheet as on thirty first March twenty twenty one, reserve balance shows twenty five thousand, profit of the last year fifty thousand, joint life policy of ten lakh rupee, fixed perhaps assets, fixed assets बारह लाख रुपया। On first June C died, asset of end on same date assets were revalued. The executors of C will get along with capital. A option share in policy, B option share in reserve, C option proportionate share of profits up to the date of death, all of the above. Well, ये तो बड़ा आसान क्वेश्चन हो गया। जैसे इस क्वेश्चन में जो डेथ है वो किसकी डेथ हुई है, सी की डेथ हुई है, तो सी को क्या मिलेगा या सी के एग्जीक्यूटर्स को क्या मिलेगा? ऑब्वियस ही बात है, एक तो उन्हें कैपिटल मिलेगा, इसके अलावा जो रिजर्व का शेयर है वो मिलेगा, जो डेथ तक का प्रॉफिट है उसका शेयर मिलेगा, और इसके अलावा और क्या है क्वेश्चन के अंदर, पॉलिसी है, बिल्कुल सर पॉलिसी का शेयर मिलेगा, और अगर रिवैल्यूएशन होता तो रिवैल्यूएशन का जो भी रिजल्ट रहा उसका भी शेयर इनको मिलेगा। तो कैपिटल के अलावा ये सब मिलेगा, पॉलिसी का शेयर हाँ, रिजर्व का शेयर हाँ, और मरने के तक के प्रॉफिट हाँ, उपरोक्त सभी yes, all of the above इसका आंसर होगा। तो इसका आंसर डी रहने वाला है सर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और मैं हमेशा कहूँगा आपको कि जब आप ये क्वेश्चन पढ़ें, पढ़ते पढ़ते क्वेश्चन खुद ही लगाएं, आप स्क्रीन पॉज कर लें, वीडियो पॉज कर लें और खुद ही इसका आंसर लगाएं और फिर अपने आंसर को मिला लें अगर ज़रूरत समझे, और चाहे तो आप तो म्यूट में ही चलने दें, खुद ही सारे क्वेश्चन कर लीजिए। Joint life policy amount received by a firm is distributed in opening capital ratio, closing capital ratio, old profit sharing ratio of partners, new ratio of partners. देखिए मान लीजिए आपके पास एक पॉलिसी है, ठीक है, और आपकी फर्म में सी करके पार्टनर था, उसकी डेथ हो गई, ठीक है, डेथ हो गई तो ऑब्वियस सी बात है आपको पैसा मिलेगा। अब पैसा मिलेगा तो ये जितना आपने दिया होता है उससे ज़्यादा ही होता है, जनरली जो आपने दिया होता है उससे ज़्यादा ही मिलता है डेथ के केस में, क्योंकि हमने प्रीमियम तो प्रीमियम तो हमने दो साल, तीन साल, पाँच साल चुकाया होगा और पॉलिसी वैल्यू अच्छी होती है तो हमें मिलेगा, तो हमें प्रॉफिट होगा। क्वेश्चन ये है कि ये जो प्रॉफिट होगा वो आप कौन से रेशो में बांटोगे, तो ऑब्वियस सी बात है वो प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में जाएगा, ठीक है, क्योंकि जो हमने प्रीमियम पे किया वो प्रीमियम क्या है, एक्सपेंस है, उसने डिस्टर्ब किया तो किसको डिस्टर्ब किया, हमारे प्रॉफिट्स को डिस्टर्ब किया। तो बाद में भी कभी भी ये पैसा लौटेगा, बाद में कभी भी पैसा लौटेगा तो वो प्रॉफिट शेयरिंग रेशो यानी लाभ हानि अनुपात में ही बांटा जाएगा। यहाँ तक कि मैं बता दूं, ये तो इस क्वेश्चन में पार्टनर्स की जॉइंट लाइफ पॉलिसी की बात है, अगर इन लोगों ने सेपरेट पॉलिसी भी ले रखी होगी ना, अगर इन लोगों ने सेपरेट पॉलिसी भी ले रखी होगी तो भी जो बेनिफिट होगा वो सब में बटेगा। मैं इंसिस्ट कर रहा हूँ वो प्रॉफिट सब में बटेगा और सब पार्टनर्स के ओल्ड रेशो में ही बटेगा, ठीक है सर, उसका आंसर रहने वाला है। तो स्कूल लेक्चरर का सिलेबस काफ़ी डिटेल्ड, काफ़ी वाइड होता है। यूट्यूब पे इतना कोर्स तो पोस्ट करना पॉसिबल नहीं है। हम करीबन सौ वीडियो सौ वीडियो हम पोस्ट करेंगे जिसमें MCQ आएंगे, तो उससे आपको एक टीचिंग स्टाइल पता लग पाएगा कि आ, सर किस तरह का पढ़ाते हैं। और बाय द वे अगर आप आ, एक पूरा कोर्स देखना चाहें तो आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। रिकॉर्डेड वीडियो के अलावा अगर आप live classes लेना चाहें तो पंद्रह फरवरी से live classes स्टार्ट हो रही हैं। live classes से जुड़ने के लिए नीचे गूगल फॉर्म का लिंक दे रखा है, आप उस पर जा सकते हैं। और अगर बाय द वे वो लिंक एक्सपायर हो जाता है, आप वीडियो बाद में देखते हैं और लिंक एक्सपायर हो जाता है, तो आप इस दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पे आप हमें मैसेज कर सकते हैं कि आप किस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो एक महीने का फ्री ट्रायल live classes ले सकते हैं। चलिए सर, इसके बाद अपन और अभी क्वेश्चन करेंगे। इलेवेंथ क्वेश्चन है, A B and C are partners sharing profits in the ratio of three is to two is to one. They had a joint life policy of three lakh rupee. Surrender value of JLP in balance sheet is ninety thousand rupee. C dies. What is share of each partner joint life policy? ठीक है, अगेन एक बेसिक पर बहुत अच्छा क्वेश्चन। देखिए, आपके पास एक जॉइंट लाइफ पॉलिसी है और वो तीन लाख की है। ये तो पॉलिसी का मूल्य है और ये बात भी तय है कि आपको तीन लाख रुपए मिलेगा अगर डेथ है तो, ठीक है, डेथ के केस में आपको पूरा पैसा मिलेगा। बात यह कि इनकी बैलेंस शीट के अंदर दो सिचुएशन हो सकती है। हो सकता है बैलेंस शीट में पॉलिसी हो, हो सकता है ना हो। इन्होंने कहा कि हमारी बैलेंस शीट के अंदर जो पॉलिसी है वो नब्बे हज़ार रुपये पे है।
ठीक है, तो इन्होंने बैलेंस शीट के अंदर उसे एज एन असेट दिखा रखा है नब्बे हज़ार पे, लेकिन आपको नब्बे हज़ार के मुकाबले तीन लाख रुपए मिला है। दैट इज जितना आपने सोच रखा है उससे आपको ज़्यादा मिला है, आपको दो लाख दस हज़ार रुपये ज़्यादा मिला है, क्योंकि आपने उम्मीद क्या किया कि आपको सरेंडर वैल्यू मिलेगा, वही आपने एज एन असेट दिखा दिया, लेकिन डेथ हो गई, मिस हैपनिंग हो गई, तो आपको दो लाख दस, तीन लाख मिला, तो टू टेन आपको ज़्यादा मिला। अब इसका शेयरिंग कैसे होगा, जैसे मैंने बताया कि इसका शेयरिंग ओल्ड रेशो में होगा और इनका ओल्ड रेशो है थ्री टू वन, तो आप इसको थ्री टू वन में बांटेंगे तो यहाँ पे आएगा एक लाख पाँच हज़ार रुपया, यहाँ आएगा सत्तर हज़ार रुपया और यहाँ पे आएगा आपका पैंतीस हज़ार रुपया। सिंपली डिस्ट्रीब्यूट करना आपको आता है थ्री टू वन में। ठीक है सर, तो इसका जो आंसर रहेगा सर ए आंसर रहेगा। ठीक है, आप ऑप्शन पहले देख लीजिएगा भले। चलिए नेक्स्ट है, X Y Z are partners sharing profits in the ratio of seven five four on thirtieth June two thousand twenty one. Z died, Z की डेथ हो गई and profits for the year ending thirty first March twenty twenty one were rupees two lakh forty thousand and sale were twenty lakh rupee. अब के बार इन्होंने प्रॉफिट के साथ साथ सेल भी दे रखी है। How much share in profits for the period from first April twenty one to thirty June twenty one if sales till June were six lakh rupee, what amount of profit will be credited to Z's account on the sale basis. तो ठीक है सर, बहुत ही प्योर कंडीशनल क्वेश्चन है, मैं आपको नंबर्स बताता हूँ। बेसिकली तीन पार्टनर हैं और उनका नाम एक्स वाई जेड है और हमारे क्वेश्चन में जेड की डेथ हो गई है। ठीक है सर, वेल, जो जेड है उसका जो रेशो था वो था फोर बाय सिक्सटीन, यानी इसका रेशो हो गया वन बाय फोर। जैसे मैंने कहा कि कैलकुलेशन आप टाइम के बेसिस पे कर सकते हो या कैलकुलेशन आप सेल के बेसिस पे कर सकते हो। इस क्वेश्चन में हमें कैलकुलेशन जो करनी है उसको सेल के बेसिस पे करना है। अब आप लास्ट ईयर को देखो, बीच में एक जगह लिखा हुआ था कि इनका लास्ट ईयर का जो प्रॉफिट था वो था दो लाख चालीस हज़ार रुपये और लास्ट ईयर की जो इनकी सेल थी वो थी बीस लाख रुपया। तो हमें समझ में आता है कि ये लोग कितना परसेंट प्रॉफिट कमाते हैं। टू लाख फोर्टी थाउजेंड कमाया गया है बीस लाख रुपए पे। आप प्रॉफिट परसेंटेज बनाएंगे तो बारह परसेंट, इनका जो प्रॉफिट अर्निंग रेट है वो है बारह परसेंट। तो डेफिनेट सी बात है इस साल भी सेल हुई होगी। आपका जहां ईयर स्टार्ट हुआ और वहां से लेके जून तक भी सेल हुई होगी। देखो अगर अपन टाइम के बेसिस पे कैलकुलेशन करते तो अपन तीन महीने के आधार पे कैलकुलेशन करते जैसे अपन ने पिछले क्वेश्चंस में की है, लेकिन अब के बाद अपन तीन महीने की सेल देखेंगे क्योंकि क्वेश्चन सेल के बेसिस पे है। तो तीन महीने में इनकी जो सेल है वो छः लाख है। तो आप ये अज्यूम करेंगे कि, कि हमारी सेल पे हमारा प्रॉफिट परसेंटेज पहले की तरह होगा, यानी हमारा प्रॉफिट परसेंटेज बारह परसेंट होगा। तो छः लाख रुपए की सेल पे आप बारह परसेंट निकालेंगे, you will get seventy two thousand rupee. ठीक है, यानी आपने ये कहा कि पिछले तीन महीने में सेल करके हमने सेवेंटी टू थाउजेंड कमाया, उसमें से आपको वन बाय फोर देना है।
बहुत सारी बातों का ध्यान रखना, अट्ठारह हज़ार इसका आंसर आएगा। इस क्वेश्चन में कैलकुलेशन टाइम के बेसिस पे नहीं करनी, इस क्वेश्चन में कैलकुलेशन सेल के बेसिस पे करनी है। सेल का मतलब होता है आप सेल पे जो प्रॉफिट कमाया है उसको अपना बेस मानते हैं, तो आप प्रॉफिट निकाल लीजिएगा और फिर मरने वाले का शेयर निकाल दीजिएगा, अठारह हज़ार आपका आंसर आएगा। थर्टीन क्वेश्चन है, at the time of death of a partner firm gets dash dash from the insurance company of the joint life policy taken jointly for all the partners. तो आपको इसमें सही शब्द भरना है कि अगर एक साझेदार की डेथ हो जाती है और उनके पास अगर जॉइंट लाइफ पॉलिसी थी जो कि उन्होंने जॉइंटली दी थी, क्या मिलेगा आपको? पॉलिसी वैल्यू मिलेगी, सरेंडर वैल्यू मिलेगी, policy value for the dead partner मिलेगी, या surrender value for all the partners मिलेगी। देखिए देखिए पहले मैं बताऊं आपको, अगर किसी पार्टनर का रिटायरमेंट होता है ना तो आपको सरेंडर वैल्यू मिलती है, क्योंकि आप पॉलिसी बीच में छोड़ दोगे तो आपको सरेंडर वैल्यू मिलेगी। लेकिन जो डेथ का केस होता है, डेथ के केस में आपको पॉलिसी वैल्यू मिलेगी। अब इसमें दो सीन बन सकते हैं। पहली बात तो यह है कि इसका आंसर पॉलिसी वैल्यू है। बात यह है कि इसमें दो सीन बन सकते हैं। हो सकता है कि आपने पार्टनर्स के लिए जॉइंट लाइफ पॉलिसी ले रखी हो, और हो सकता है आपने, जैसे इनके पार्टनर के नाम है बी, सी और डी, तीनों के लिए आपने अलग अलग पॉलिसी ले रखी हो। In case of joint life policy इनमें से किसी की भी डेथ हुई, इनमें से किसी की भी डेथ हुई, तीनों का मरना ज़रूरी नहीं है, किसी की भी डेथ हुई तो आपको जॉइंट लाइफ पॉलिसी का अमाउंट मिलेगा, जो कि इस क्वेश्चन का आंसर था। वेल, अगर इनकी पॉलिसी सेपरेट सेपरेट है और मान लीजिए कि डी की डेथ हो गई, तो एक तो आपको डी की पॉलिसी का मूल्य मिलेगा और आपको बी और सी का सरेंडर वैल्यू का एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। तो यानी जो सी और डी ऑप्शन है वो हैं तो सही, लेकिन सी और डी ऑप्शन तब लगते हैं जब पार्टनर्स ने सेपरेट पॉलिसीज ले रखी हो, पार्टनर्स ने सबके जीवन पे अलग अलग पॉलिसी ले रखी हो। चूंकि इस क्वेश्चन में जॉइंट पॉलिसी ले रखी थी, इसीलिए आपको जॉइंट पॉलिसी का जो अमाउंट है, सिंगल अमाउंट, बस वही मिलेगा। ठीक है sir. In case of death of a partner, किसी की डेथ हो जाने पे share of goodwill of deceased partner will be borne by the remaining partners in, well easy सा क्वेश्चन है, गेनिंग रेशियो है, प्राप्ति अनुपात या फायदे का अनुपात है। मान लीजिए कि बी, सी और डी हैं और हमने जब डी की डेथ हुई तो हमने गुडविल निकाली और मान लेते हैं कि गुडविल एक लाख अस्सी हज़ार रुपये आई, तो हम डी का हिस्सा निकालेंगे, सपोज वन बाय थ्री। तो डी का हिस्सा निकाल के डी के अकाउंट को तो क्रेडिट करेंगे, उसने इतने साल जो फर्म के लिए कंट्रीब्यूट किया, मेहनत की, फर्म को जमाया, तो इसलिए हम उसको एज एज उसको ट्रिब्यूट की तरह हम उसे उसके अकाउंट में तो पैसा क्रेडिट करेंगे और डेबिट किसको करेंगे, डेबिट करेंगे बी और सी को, किस रेशो में, गेन रेशो में। ठीक है, ऐसा रिटायरमेंट में भी होता है कि जाने वाले को तो क्रेडिट करते हैं और जो रह गए हैं उनको गेन रेशो में डेबिट किया जाता है। Well next case.
कहता है Jay, Kamal and Lakshman were equal partners in a firm. The firm has taken individual life policies of 50,000 for each partner. Jay died on 5th of March 2021. The surrender value was 2,000 for each policy. Um, on the date of death of Jay, the amount payable to Jay in respective policies would be. Well, देखिए ये अच्छा क्वेश्चन है। इसमें तीन पार्टनर हैं, एक का नाम है जय, एक का नाम है कमल और एक का नाम है लक्ष्मण। इन तीनों, इन तीनों के जीवन पे इंडिविजुअल यानी अलग-अलग पॉलिसी ली गई है और ये पॉलिसीज़ की कीमत पचास हज़ार रुपये है पहले की, पचास हज़ार है दूसरे की और तीसरे की भी कीमत पचास हज़ार है। अब हुआ ये कि इस क्वेश्चन में डेथ हो गई। डेथ किसकी हुई साहब? जय की हुई। तो आपकी ये पॉलिसी मैच्योर हो जाएगी, पक जाएगी, तो आपको पचास हज़ार रुपये का हिस्सा मिलेगा। अब ये वाली पॉलिसी मैच्योर नहीं हो पाएगी, ज़्यादा से ज़्यादा आप इसकी सरेंडर वैल्यू ले सकते हो और वो सरेंडर वैल्यू दे रखी है टू थाउजेंड फॉर ईच। इसकी भी सरेंडर वैल्यू दो हज़ार है और इसकी भी सरेंडर वैल्यू ये है। तो मैक्सिमम पैसा जो इंश्योरेंस, अ, कंपनी से आपको मिलेगा वो मिलेगा fifty, fifty two and fifty four. तो फिफ्टी फोर थाउजेंड आपको मिलेगा। अब क्वेश्चन ये क्या था? क्वेश्चन ये था कि जय को पॉलिसी की देय धनराशि अपने को पता नहीं है जय को कितना मिलेगा। तो बीइंग अ पार्टनर, अ, वन बाय थ्री का वो पार्टनर है, तो फिफ्टी फोर थाउजेंड का वन बाय थ्री करेंगे तो अट्ठारह हज़ार रुपया उसे मिलेगा। तो eighteen thousand will be the answer. ठीक है sir. Um, on the death of a partner, his executor is paid the share of profits of the dying partner for the relevant period. This payment is recorded in the profit and loss adjustment account, profit and loss appropriation account, profit and loss suspense account या रिजर्व। देखो आराम से पढ़ते हैं। किसी की डेथ हो गई, डेथ होने पे उसके जो एग्जीक्यूटर हैं उनको पे किया जाता है, क्या देते हैं हम? प्रॉफिट का हिस्सा। जैसे अगर डी की डेथ हो गई तो हम डी का हिस्सा काउंट करके डी के अकाउंट में क्रेडिट करते हैं। ये तो होता ही है, जो मरने वाला है उसके हिस्से का अपन प्रॉफिट निकालते हैं उस पीरियड का, वो तो होता ही है। और ये ऊपर कहाँ लिखा जाता है? ये लिखा जाता है प्रॉफिट एंड लॉस सस्पेंस में। ठीक है सर। देखिए अगर आपने बड़े-बड़े क्वेश्चन लगा रखे होते हैं, यानी मुझे लगता है कि कंपटीशन एग्जाम में कुछ लोग क्या गलती करते हैं कि वो शुरू से ही MCQs करते हैं, जबकि अगर मैं आपको सजेस्ट कर पाऊँ तो शुरू में अपने को MCQs और डिस्क्रिप्टिव दोनों की तैयारी करनी चाहिए और डिस्क्रिप्टिव्स को भी कवर करना चाहिए, नोइंग दैट कि वो एग्जाम में MCQ पूछेगा, लेकिन डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन भी लगाने चाहिए क्योंकि एक डिस्क्रिप्टिव दस MCQs के बराबर होता है। और जैसे जैसे एग्जाम का नज़दीक आए तो आप अपनी तैयारी के लिए MCQs का लेवल बढ़ा दो, लेकिन जब समय है तो बड़े-बड़े क्वेश्चन लगाने चाहिए। और मैं कह सकूँगा आपको सॉल्व क्वेश्चंस ही करने चाहिए, जैसे जो एग्जाम्पल्स हैं या जिनके सॉल्यूशन अवेलेबल हैं वो करने चाहिए। कई बार बच्चे प्रैक्टिस जब कहते हैं तो बच्चा वो क्वेश्चन करने लग जाता है जिनको आंसर नहीं है, तो फिर आपको पता ही क्या चला कि जो आपने लिखा है वो सही है या गलत है, कितना सही है कितना गलत है। इसीलिए हमेशा सॉल्व क्वेश्चंस को करना चाहिए। बहुत बेसिक सी बात है पर ध्यान रखनी चाहिए। खैर, तो आपका जो आंसर लगेगा वो लगेगा profit and loss suspense account D R to deceased partner, है ना, ठीक है। तो आपको ये खाते का नाम ध्यान रखना है, इसका हिंदी में बड़ा खतरनाक नाम है, लाभ हानि रहस्य खाता, रहस्य सस्पेंस, पॉपुलरली नोन उचंती खाता, प्रॉफिट एंड लॉस सस्पेंस। चलिए सर सेवनटीन क्वेश्चन है, the amount received on maturity from the insurance company on joint life policy of partner in excess of its surrender value if any should be credited to partners. ये क्वेश्चन को सर आप धीरे धीरे पढ़िए कीजिए, खास करके MCQ थोड़ा स्पीड से, लेकिन क्वेश्चन को चबा चबा के पढ़ना चाहिए। देखिए आपको अमाउंट मिला है, ठीक है सर, मैच्योरिटी पे मिला है, कहाँ से मिला है, इंश्योरेंस कंपनी से मिला है, पॉलिसी के मैच्योर होने पर मिला है, और ये अगर ज़्यादा है सरेंडर वैल्यू से, दैट इज़ अगर किसी भी रीज़न से, डेथ रीज़न हो सकता है या कोई और रीज़न हो सकता है, अगर आपको जो पैसा मिला है वो सरेंडर वैल्यू से ज़्यादा है तो डेफिनेटली ये प्रॉफिट है, क्योंकि आपने जो सोचा, जो बुक वैल्यू सोची उससे ज़्यादा मिला। पहली बात तो ये प्रॉफिट कभी भी रिवैल्यूएशन अकाउंट में नहीं जाता, ये प्रॉफिट सीधा ही पार्टनर्स अकाउंट में जाता है। और जब भी पार्टनर्स अकाउंट में जाने की बात आती है तो एक नेचुरल बात आ जाती है कि कौन सा रेशियो फॉलो करें, क्योंकि क्वेश्चन में old ratio, new ratio, gain ratio, sacrifice ratio, बहुत कुछ होता है। तो देखिए ये जो पॉलिसी का बेनिफिट है वो सारे पार्टनर्स में जाएगा, जिनकी डेथ हो गई है उसमें भी और जो बच गए हैं उनमें भी, और ये जो जाएगा वो उनके ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में जाएगा। तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, ठीक है। इक्वली डिस्ट्रीब्यूट नहीं होगा, कैपिटल का रेशियो नहीं लगेगा, गेन रेशियो नहीं, आपका ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होगा। चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Amit, Sudhir and Aman were partner sharing profits in the ratio of three to one. Sudhir died. इस क्वेश्चन में सुधीर की डेथ हुई है बीच वाले पट्टे की, यानी जिसका शेयर है टू बाय सिक्स। और journal entry passed for Sudhir share of profit from the beginning of the year up to the date of death. तो साल शुरू होने से लेके, स्टार्टिंग पॉइंट से लेके डेथ के दिन तक का जो भी शेयरिंग होगा, इन्होंने पूछा एंट्री कैसे होगी। पहले क्वेश्चनों में आया कि कैलकुलेशन कैसे होगी, अब आया है कि एंट्री क्या होगी। तो आप प्रॉफिट एंड लॉस सस्पेंस को डीआर करेंगे, क्योंकि इन्होंने कहा है जर्नल एंट्री पास कीजिए अगर इसका प्रॉफिट का हिस्सा निकालना है तो। प्रॉफिट का हिस्सा निकालना है तो प्रॉफिट का हिस्सा उसके खाते में जमा किया जाएगा, क्रेडिट किया जाएगा। तो आप सुधीर को क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे।
तो फर्स्ट ऑप्शन में लिखा है profit and loss to Sudhir capital, ये गलत आंसर है। दूसरे में तो डेबिट किया हुआ है, बिल्कुल गलत है। थर्ड भी गलत है। चौथा सही है इसका answer, profit and loss suspense to Sudhir capital. Next question is Abhir, Khosla and Pawan were partners sharing profits equally. तो ये तीन पार्टनर हैं, अभीर, खोसला और पवन। इसमें पवन की डेथ हो गई है और पवन की डेथ इकतीस जुलाई को हुई है। Journal entry pass for Pawan share of loss. अब के बाद पवन शेयर ऑफ लॉस है, तो एक ये भी आप इसको समझिए कि कई बार एक क्या होता है, क्वेश्चन जब हम पढ़ रहे होते हैं तो अपन प्री डिसाइड कर लेते हैं कि यही पूछा होगा। जैसे आप तैयारी करके गए और अधिकतर क्वेश्चन एक ही जैसे पूछे गए, तो एग्जाम हॉल में अपन एक गलती करते हैं कि जो क्वेश्चन आया अपन सोचते हैं वही पूछा गया होगा। इसीलिए क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ना चाहिए। इसीलिए कंपटीशन एग्जाम में आपका टेम्परामेंट भी चेक होता है, आपकी जो तैयारी होती है वो सारी वहाँ काम आती है। आप जो रातें जाग के, सुबह जाग के पढ़ाइयाँ करते हैं, उस सब का बेनिफिट उन तीन घंटों में मिलता है। और जो ऑब्वियस सी बात है, प्रॉफिट जो कहें प्रॉफिट तो क्या, कि जो तैयारी करता है उसे डेफिनेट उसके रिजल्ट भी मिलते हैं। तो खैर, अब आपको पवन का शेयर ऑफ लॉस निकालना है। तो देखिए सिंपल बात समझ लीजिए, पूरी पार्टनरशिप का एक ही फंडा है, प्रॉफिट जो होता है वो पार्टनर्स के अकाउंट में जमा होता है, क्रेडिट होता है, और जो लॉस होता है वो पार्टनर्स के अकाउंट में डेबिट होता है। तो पहली बात तो एंट्री वही पसंद करेंगे अपन जिसमें पवन कैपिटल डी आर ओ या करंट डी आर ओ। तो Pawan capital to profit and loss suspense बिल्कुल सही है, पहला ही आंसर सही है। बाकी आ, कुछ और लिखा है, कुछ नहीं, कुछ नहीं सर, आपको ए आंसर देना है। डी ऑप्शन से आपकी टाइट कॉल है, लेकिन डी एंट्री तब लगती अगर आपको प्रॉफिट होता, इस केस में आपको लॉस है, लॉस शेयरिंग है, इसलिए आपको ए आंसर लेना पड़ेगा। ठीक है sir. Next is A B and C are partners in a firm, तीन पार्टनर हैं, sharing profits in the ratio of two to one, their capital stood at fifty, fifty, twenty five, B died. इस क्वेश्चन में बी की डेथ हो गई है, बी यानी ये वाला जो बंदा है जिसका रेशियो टू बाय फाइव है, उसकी डेथ हो गई है, और उसका जो रिजर्व का बैलेंस है, balance in the reserve on that date was पंद्रह हज़ार, goodwill thirty thousand, profit on revaluation is seven thousand fifty, what amount will be transfer to B's executor. ये क्वेश्चन सर आपके रिटायरमेंट में भी आ सकता है और यही का ये क्वेश्चन डेथ में भी आ सकता है। तो बी के घर वालों को क्या मिलेगा? ऑब्वियस सी बात है, एक तो बी के घर वालों को पचास हज़ार रुपये मिलेगा, ये तो है कैपिटल। कैपिटल के साथ साथ क्या मिलेगा, जो रिजर्व है, आपका रिजर्व पंद्रह हज़ार का है, उस पंद्रह हज़ार का टू बाय फाइव आप कैलकुलेट करेंगे तो आप छः हज़ार रुपये पाएंगे, ये मिलेगा। अच्छा, जो मरने वाले का गुडविल का शेयर है वो मिलेगा, गुडविल आपकी तीस हज़ार है, तीस हज़ार इंटू टू बाय फाइव करोगे तो बारह हज़ार रुपये और मिलेगा। इसके अलावा रिवैल्यूएशन हुआ है, उसका जो प्रॉफिट दे रखा है वो सेवन थाउजेंड फिफ्टी है, आप उसका टू बाय फाइव करेंगे तो दो हज़ार आठ सौ बीस रुपये आने लगेगा। तो आप सारा जोड़ेंगे पचास छप्पन सिक्सटी एट सत्तर हज़ार आठ सौ बीस रुपये। जो डिकीज्ड पार्टनर है उसके जो घर वाले हैं उनको seventy thousand eight hundred twenty मिलेगा होप आपके लिए वीडियो यूज़फुल रहा होगा। अगर आप वीडियो में अभी तक बने हुए हैं तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अपने साथियों के साथ शेयर कीजिए जो तैयारी कर रहे हैं। ना सोचिए कि आ, उन्हें पता चल गया तो क्या होगा। खूब लोग सर खूब पढ़ाई करते हैं, ऐसी बात नहीं है। आप भी दबा के पढ़ाई कीजिए, वीडियो को शेयर कर सकते हैं। Thank you very much.